स्टूडेंट्स, हाइट एंड डिस्टेंस की जो प्रॉब्लम्स होती है, आमतौर पर अगर आप इसे बनाएंगे तो ज़्यादातर सवाल की जो सॉल्यूशन होती है, अगर आप विथ फिगर बनाते हैं तो काफ़ी लंबी हो जाती है। लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या होता है, अब आप सोचेंगे कंपटीशन में अगर इतना लंबा सवाल सॉल्व करके इसका हम अगर सॉल्यूशन करके आंसर निकालें तो काफ़ी ये तो समय ज़्यादा ले लेगा। तो स्टूडेंट्स हम लोगों को आज यहाँ पर क्या करना है, आज हम लोगों को ऐसी चीज़ सीखनी है जिससे कि हाइट एंड डिस्टेंस के लिए इतनी लंबी सॉल्यूशन ना करना पड़े। तो आज हम लोग इसके कुछ इम्पॉर्टेंट ऐसे चीज़ को सीखेंगे जिससे कि सवाल बनाने आसान हो जाएंगे। तो स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel VIDYA VIHAR COMPETITION CLASSES में, और आज हम लोग शुरुआत करेंगे हाइट एंड डिस्टेंस के सुपर इजी लॉजिक के बारे में। स्टूडेंट्स, अक्सर जो आपके हाइट एंड डिस्टेंस के सवाल होते हैं तो उसमें आपने गौर किए होंगे कि ज़्यादातर जो सवाल होते हैं उसमें आपके तीन तरह के ही एंगल की चर्चा हो सकती है, 30 डिग्री, 60 डिग्री और आपके 45 डिग्री की। आई बात समझ में? हालांकि आपके जो कोण होते हैं वो 0 डिग्री से लेकर आपके जो मेन एंगल होते हैं 0, 30, 45, 60 और 90, ये मेनली ये 5 एंगल होते हैं। लेकिन चूंकि हाइट एंड डिस्टेंस में ये 0 डिग्री और 90 डिग्री ये कोण आमतौर पे नहीं के बराबर बनते हैं, इसलिए ज़्यादातर सवालों में सिर्फ आपको 30, 60 और 45 डिग्री की ही चर्चा होती है। तो ये तो बात आप लोग समझ गए कि 30, 60 और 45 इसी तीनों को हम लोगों को हर समय इसके वैल्यूज़ और इसके ही बेसिक्स पे हम लोगों को हमेशा आगे चलना है। तो स्टूडेंट्स आइए हम आपको यहाँ पर सबसे पहले अगर एक हम यहाँ पे ऐसा समकोण त्रिभुज बनाते हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि हाइट एंड डिस्टेंस जो होते हैं वो तो समकोण त्रिभुज पे ही लागू होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टूडेंट्स क्या करते हैं, यहाँ पे हम यहाँ पे इस तरह का ये तीन त्रिभुज हम लोग पहले बना लेते हैं स्टूडेंट्स। ये तीनों समकोण त्रिभुज है। अब स्टूडेंट्स यहाँ हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग 30 डिग्री बनाएंगे, इसको हमने 45 डिग्री बनाया और इसको हमने 60 डिग्री बनाया। अब यहाँ पर क्या करेंगे स्टूडेंट्स, मानकर चलो हम लोग सबसे पहले जानते हैं कि जो टेन होते हैं, टेन जो होती है वो पी बट्टे बी होती है। अब अगर मैं आपसे कहूँ टेन तीस डिग्री, तो टेन तीस डिग्री की वैल्यू क्या होती है? टेन तीस डिग्री की value one by root three होती है, ये तो आप लोग अच्छे से जानते हैं। तो अगर हम यहाँ पर आएंगे टेन तीस डिग्री पी बाई बी, अगर हम इसे पी और इसे बी मान लें, क्योंकि ये तो पी और बी भुजा होती ही है, तो अगर ये तीस डिग्री है तो पी की वैल्यू वन और आपके बी की वैल्यू रूट थ्री ये हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे students, one by root three को इस तरह से हम लोग लिख लेंगे। आई बात समझ स्टूडेंट्स। अब अगर हम टेन पैंतालीस डिग्री की बात करें, यहाँ पर अगर स्टूडेंट्स हम लोग टेन पैंतालीस डिग्री की बात करें, टेन पैंतालीस डिग्री की जो वैल्यू होती है वो कितना होता है स्टूडेंट्स, वो वन होता है, यानी कि P की वैल्यू वन और B की वैल्यू वन, तो यहाँ पर हम लोग वन और वन यहाँ पे लगा लेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर अगर हम लोग चलते हैं, अब हम लोग टेन साठ डिग्री की बात करते हैं, तो टेन साठ डिग्री जो होगी स्टूडेंट्स, टेन साठ डिग्री की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री, यानी रूट थ्री बाई वन। तो P ये आपके हो गए रूट थ्री और ये हो गए वन। तो ये चीज़ तो आप लोगों ने वैल्यू को रखना सीख लिया स्टूडेंट्स। बस आपको स्टूडेंट्स इसी चीज़ पे चलना है और बिल्कुल ही अभी Heightanddistance काफ़ी इजी हो जाएगा। बस सिर्फ आप इसको समझ लीजिए, इसको सिर्फ आपको समझना है कि ये किस प्रकार से करना है। जैसे ये कंसेप्ट आपकी क्लियर होगी, Heightanddistance को आप चुटकी में उड़ाने लगोगे, ये मेरा हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अब स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, जैसे कि अगर 45 डिग्री, अगर आप साइन 45 डिग्री की बात करोगे तो साइन 45 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, साइन 45 डिग्री की अगर बात करें तो साइन 45 degree one by root two होती है, पी बाई एच। तो पी की वैल्यू तो यहाँ वन है और एच की वैल्यू क्या होती है, रूट टू होती है, यानी कि यहाँ पर आपके क्या हो जाएंगे, अब एच की वैल्यू आपके हो जाएंगे रूट टू। ठीक है स्टूडेंट्स। इसी प्रकार अगर हम यहाँ पर बात करते हैं साइन साठ डिग्री की, तो अगर हम साइन साठ डिग्री की बात करें स्टूडेंट्स, तो साइन साठ डिग्री आपके कितने होते हैं, रूट थ्री बाई टू होते हैं। तो रूट थ्री बाई टू है तो यहाँ पर P by H, sine P by H होते हैं, तो पी की वैल्यू यहाँ रूट थ्री है और एच की वैल्यू क्या हो जाएगी स्टूडेंट्स, यहाँ पर भी दो हो जाएगी। आई बात समझ में, ये दो हो जाएगी। और अब अगर हम साइन तीस डिग्री की बात कर लें तो साइन तीस डिग्री की वैल्यू क्या होती है स्टूडेंट्स, साइन तीस डिग्री की वैल्यू होती है वन बाई टू। तो यहाँ आपके पी की वैल्यू वन है तो ये आपके बी पी बाई एच, तो ये भी हो जाएंगे टू। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका पूरा ये क्लियर हो गया। आप यहाँ से बिल्कुल इस बात को क्लियर आप समझ सकते हो कि किस तरह से हमें वैल्यू रखनी है। बस आपको ये डायग्राम अगर आप बना लिया तो आप समझ लो कि Heightanddistance आप लोगों ने इसे बनाना सीख लिया। अब हमें इस डायग्राम को लेकर हमेशा चलना है। तो आइए स्टूडेंट्स, अब मैं आपको एक सवाल यहाँ पर आपको दिखलाता हूँ, हम लोग इस बेसिस पे सवाल कैसे बनाते हैं। तो आइए यहाँ पर सवाल लेते हैं पहले। तो यहाँ पर पहला सवाल है स्टूडेंट्स कि एक ऊर्ध्वाधर खंभे की परछाई की लंबाई ज्ञात करो, जबकि खंभे की लंबाई 9 मीटर हो और सूर्य का उन्नयन कोण 30 डिग्री हो। तो बस यहाँ पर कुछ नहीं करना है स्टूडेंट्स, आप क्या करो, एक खंभे की हमें निकालनी है तो खंभा इस तरह से रहेगा और ये मान के चलो इसकी परछाई हो गई। तो सूर्य का उन्नयन कोण ये 30 डिग्री है इस समय यहाँ पर, ये खंभा 9 मीटर है। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स आपको 9 मीटर अभी नहीं लिखनी है। आपने यहाँ पर देखा कि 30 डिग्री के कंडीशन में क्या होती है। आपने यहाँ पर देखा कि 30 डिग्री होने पर वन बाई रूट थ्री, तो यहाँ वन और यहाँ पे रूट थ्री होगी। तो हम लोग क्या करेंगे, वन बाई रूट थ्री ये इस तरह से हमने लिख दिया, यानी यहाँ जो खंभे की लंबाई अगर एक होगी तो परछाई रूट थ्री होगी। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है स्टूडेंट्स कि यहाँ आपके ये एक नहीं होकर ये कितने हैं, नौ है, यानी कितना गुना ज़्यादा, ये नौ गुना ज़्यादा है। तो ये जो आपकी वैल्यू है परछाई, उसकी मान रूट थ्री नहीं होकर रूट थ्री से नौ गुना ज़्यादा, यानी नौ रूट थ्री मीटर आपके हो गए आंसर। आई बात समझ में स्टूडेंट्स? नहीं आई? चलिए हम आप अभी यहाँ पर एक दो प्रॉब्लम और सॉल्व करेंगे, उसके बाद आपका ये प्रॉब्लम क्लियर होता नज़र आ जाएगा। तो अगला सवाल है स्टूडेंट्स, भूमि के एक बिंदु से एक ऊर्ध्वाधर खड़े खंभे का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। यानी कि कहने का मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर हम एक ऊर्ध्वाधर खड़ा खंभा इस तरह से बना लिए और मानकर चलिए ये भूमि है और भूमि के इस बिंदु से जो इस खंभे का उन्नयन कोण है वो है आपके 60 डिग्री।
अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो 60 डिग्री में अगर हम यहाँ पर देखेंगे स्टूडेंट्स तो 60 डिग्री में आपका क्या होता है, ये कंडीशन क्या होती है स्टूडेंट्स, ये रूट थ्री और ये वन। तो हम लोग पहले यहाँ क्या करेंगे, 60 डिग्री है तो ये आपके रूट थ्री और ये हो जाएंगे वन। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो यदि उस बिंदु की, यानी ये बिंदु, इस बिंदु की जो खंभे से, खंभे के बाद से दूरी 30 मीटर हो, यानी कि इस जगह से खंभे के पाद होने चाहिए यहाँ पे, तो खंभे के ये पाद से जो ये दूरी है ये आपके इसकी वैल्यू 30 मीटर है, यानी ये जो एक है इस एक की वैल्यू क्या है, 30 है। तो अगर एक की वैल्यू 30 है तो इस रूट थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी स्टूडेंट्स, इस रूट थ्री की वैल्यू तीस रूट तीस, क्योंकि ये एक है तो एक की वैल्यू 30 तो 30 गुना ज़्यादा, तो रूट थ्री की जो वैल्यू होगी वो भी इससे 30 गुना ज़्यादा होकर तीस रूट थ्री हो जाएगी। तो जो खंभे की ऊंचाई है वो खंभे की ऊंचाई यानी हाइट बराबर आपकी हो जाएंगे तीस रूट तीन मीटर। आ रही है बात समझ स्टूडेंट्स। सबसे पहले हमने क्या किया, जो एंगल दी गई एंगल के हिसाब से हमने समकोण त्रिभुज बना लिया। जब यहाँ पर उन्नयन कोण 60 डिग्री होगी तो ये आपके रूट थ्री होंगे, तो ये आपके वन हो जाएंगे, सीधी सी बात है। और चूंकि यहाँ पर जो है आपके खंभे के पाद से जो आपके बिंदु की दूरी है, यानी ये दूरी, अगर इसको बी मान ले, इसको सी मान ले, तो ये बी सी जो है ये परछाई की लंबाई है वो एक मीटर है, तो एक की वैल्यू यहाँ पर क्या है, तीस मीटर है, तो रूट थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, तीस रूट तीन हो जाएगी, तो खंभे की ऊंचाई तीस रूट तीन मीटर हो गई। आइए एक और प्रॉब्लम लेकर के समझाता हूँ आप लोगों को। अब यहाँ सवाल देखिए स्टूडेंट्स कि आंधी से एक पेड़ ऊपर से टूट जाता है और इसका ऊपरी सिरा भूमि को छूता है। तो पहले यहाँ पर स्टूडेंट्स हम लोग चलिए थोड़ा थोड़ा फिगर को भी बना लें। मान के चलो स्टूडेंट्स ये बहुत ऊंचा पेड़ था पहले, यहाँ से मान के चलो इतना ऊंचा पेड़ था ये। अब आंधी से क्या हुआ, ये बीच में टूट गया, यहाँ से ये टूट कर ये मानकर चलो यहाँ से ये टूट करके इस तरह से ये उसका ऊपरी सिरा भूमि को छूता है, यहाँ पे कहा गया भूमि को छू रहा है ये ऊपरी सिरा, भूमि को यहाँ छूने लगा। मानकर चलो ये बी और सी, ये सी भूमि का बिंदु है जहाँ पे कि पेड़ का ये जो ऊपरी सिरा था, ये ऊपरी सिरा इस जगह से यहाँ पे समझो कि ये जो सी है ये इस जगह से इस जगह पे आ गया टूट कर, और यह भूमि के साथ 30 डिग्री कोण भी बना रहा है, यानी यहाँ पे जो कोण बन रहा है वो कितना बन रहा है, वो बन रहा है आपके 30 डिग्री बन रहा है।
अब कहा जा रहा है कि यदि उस बिंदु की दूरी पेड़ के जड़ से आठ मीटर है, यानी कि ये जो है आपकी दूरी कितनी है, ये ये आठ मीटर है, पेड़ के जड़ से ये बिंदु यानी बी और सी की दूरी आठ मीटर है, तो पेड़ की कुल ऊंचाई क्या होगी, यानी कि कहने का मतलब बी से लेकर के ये सी तक ये जो है तो ये कुल ऊंचाई क्या होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले ये देखिए कि अगर तीस डिग्री है तो तीस डिग्री का यहाँ पे क्या कंडीशन होगा, टेन तीस degree one by root three होता है। तो अभी हम लोग यहाँ पे आठ नहीं लिखकर हम लोग क्या करेंगे, ये जो यहाँ पर आठ है स्टूडेंट्स, तो हम लोग यहाँ पर वन बाई रूट थ्री लिखेंगे, क्योंकि टेन तीस डिग्री का मान वन बाई रूट थ्री होता है। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर टू होगा, ये भी आपको मैंने समझा दिया था कैसे होगा। अब स्टूडेंट्स क्या है, पेड़ की ऊंचाई मालूम करना है, तो पेड़ की ऊंचाई देखिए, अगर मान ले कि जो पेड़ अभी खड़ा है ज़मीन पर वो ए बी है और जो टूट गया वो ए सी है, तो पेड़ की जो ऊंचाई होगी वो आपके क्या होगी, वो आपकी हो जाएगी A B plus A C होगी। इस बात को आप लोगों ने समझ लिया, क्योंकि ये, यही ए सी जो है ऊपर से गिरकर अब ये ए सी कहाँ पर आ चुका है, ये ए सी आपके इस जगह पर आ चुका है। आई बात समझ स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अगर हम लोग ए बी का भी मान पता कर ले और अगर हम लोग ए सी का भी मान पता कर ले, तो क्या होगा कि हम लोगों को दोनों को जोड़ने से पेड़ की कुल ऊंचाई मालूम हो जाएगी। तो अगर हम ए बी निकालने जाएंगे तो सबसे पहले यहाँ देखिए, यहाँ रूट थ्री की वैल्यू आपकी जो है ये आठ दी गई, यानी रूट थ्री बराबर जो है ये आप समझ लीजिए कि यहाँ जो आपके रूट थ्री थी उस रूट थ्री की वैल्यू कितनी हो गई, आठ हो गई। तो अगर स्टूडेंट्स रूट थ्री की वैल्यू यहाँ पर आठ है, ठीक है, तो ये इससे कितने गुना ज़्यादा हो गया, तो एट बट्टे रूट थ्री गुना ज़्यादा हो गया। यानी कि अगर आप रूट थ्री को आठ बनाना चाहेंगे तो रूट थ्री में आपको कितना गुना करना होगा, समझने की बात है कि अगर हम रूट थ्री को एट बाई रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये रूट थ्री रूट थ्री ये कट कर बराबर क्या निकलेगा, आठ निकलेगा। यानी रूट थ्री की वैल्यू आठ है, यानी उससे कितना गुना ज़्यादा है, आठ बट्टे रूट थ्री गुना ज़्यादा है। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, बस बहुत ही इजी हो गया। अब यहाँ पर, अब यहाँ पे समझने की बात है। अब यहाँ देखिए कि अगर ये सभी क्या हो जाएगा, eight by root three multiply हो जाएगा, यानी जो आपके अब ए बी हैं उस ए बी की जो वैल्यू है वो एक नहीं होकर तो एक का आठ बट्टे रूट थ्री गुना यानी आठ बट्टे रूट तीन हो जाएगा। और जो ए सी है वो दो नहीं होकर आपके वहाँ पर आठ बट्टे रूट थ्री गुना ज़्यादा यानी दो गुना आठ बट्टा रूट थ्री यानी कि बराबर आठ दूनी हो गया आपके सोलह बट्टा रूट थ्री।
आई बात समझ में? अब यहाँ पर आप लोग देख लीजिए कि जो पेड़ की ऊंचाई है वो आपके A B plus A C हम लोगों को करना है। तो A B plus A C करेंगे हम लोग तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो ए बी की वैल्यू है वो तो मालूम है। अब ए बी की वैल्यू हो गई आपके यहाँ पर एट बाई रूट थ्री और प्लस जो ए सी की वैल्यू हो गई वो हो गई सोलह बाई रूट थ्री। तो अगर हम दोनों को यहाँ जोड़ लेंगे तो ये आपके हो जाएंगे चौबीस बटा रूट थ्री। तो अगर यहाँ पर परिमेयकरण कर लेंगे root three by root three से तो यहाँ पर आपके हो जाएंगे चौबीस रूट थ्री बाई थ्री। तो तीन से ये आठ बार में कट गए तो बराबर हो गए एट रूट थ्री। ये हो गया आपके आंसर। यानी कि स्टूडेंट्स चूँकि हमने यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा सॉल्यूशन किया इसलिए यहाँ पर इतना समय लगा, लेकिन आप लोग अगर इसे पूरी तरह से अगर बनाएंगे तो आप लोगों को डायरेक्टली बनाना है, समझाना नहीं है, तो इतना समय नहीं लगने वाला है। हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, बस हम लोगों को ए बी और ए सी इस दोनों का वैल्यू मालूम करके दोनों को जोड़ देना है तो पेड़ की कुल ऊंचाई निकल जाएगी। तो पेड़ की कुल ऊंचाई एट रूट थ्री ये आपके हो गए आंसर। आई बात समझ स्टूडेंट्स, कितना आसान है इस तरीके से Heightanddistance बनाना। चलिए एक और सवाल आज ले लेते हैं, एक और सवाल, और इसका आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर रख ले तो बाद में समझने में आप लोग को आसानी होगी। तो आइए एक और मैं यहाँ पर प्रॉब्लम लेकर आप लोगों को दिखला देता हूँ। तो अगला सवाल है स्टूडेंट्स कि एक सीढ़ी का दीवार के खिलाफ झुकाव का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। तो मान लेते हैं स्टूडेंट्स ये सीढ़ी है, दीवार के खिलाफ इसका झुकाव दिया हुआ है, इस दीवार के खिलाफ ये सीढ़ी का झुकाव हो गया। ये झुकाव को हमने यहाँ पर 60 डिग्री प्रश्न में दिया हुआ है, हमने कर लिया यहाँ पर। अब स्टूडेंट जो सीढ़ी का निचला हिस्सा दीवार से 4.6 मीटर की दूरी पर है, तो ये अगर हम लोग यहाँ पर इस तरह से इंडिकेट कर लें तो ये जो है बी हो गया दीवार से और सी हो गया सीढ़ी का निचला हिस्सा। तो यहाँ पर आपको दे दिया गया है सीढ़ी का निचला हिस्सा दीवार से, यानी बी सी जो है वो आपके कितने हो गए 4.6 मीटर की दूरी पर है। तो यहाँ पर सीढ़ी की लंबाई यानी हम लोगों को ये ए सी निकालना है, सीढ़ी की लंबाई। तो 60 डिग्री के कंडीशन में हमने क्या बताया था student, one root three by one होते हैं 60 डिग्री, तो यानी कि पी बाई बी, तो पी अगर रूट थ्री तो बी आपके वन, और ये जो होंगे ये दो। आपको याद रखना है कि ये जो कर्ण होगा ये आपके 30 डिग्री और 60 डिग्री दोनों में ये 2 ही होगा, सिर्फ आपके 45 डिग्री में ये रूट टू होता है। आई बात समझ स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर हम लोग अब अब यहाँ पर क्या दिया गया है कि बी सी, यानी ये जो बी सी है जो आपके सीढ़ी का निचला हिस्सा दीवार से दूरी, वो 4.6, यानी इस एक की जो वैल्यू है ये आपके 4.6 है, यानी कि 4.6 गुना ज़्यादा है। तो ए सी इसकी एक नहीं होकर दो है, तो ये दो है तो दो गुना ज़्यादा करेंगे तो छियालीस दूना बिरानवे यानी 9.2 मीटर, यानी ऑप्शन नंबर ये जो आपके डी है स्टूडेंट, ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे बिल्कुल ही सही जवाब 9.2 मीटर। आई बात समझ स्टूडेंट्स, तो कितना आसान है इसे सॉल्व करना आपने देख लिया। और स्टूडेंट्स जो अगले क्लास में मैं दो एंगल वाले Heightanddistance को सॉल्व करने के बारे में मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा आसानी से कैसे आप सॉल्व कर पाएंगे। तो इसी तरह से स्टूडेंट्स आप बेहद ही आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, बहुत ही आसान ये तरीका है। तो इसे आप लोग रिवाइज एक बार कर ले अच्छे ढंग से, और अगर अच्छे ल-, अच्छा लगा हो हमारा ये वीडियो तो ज़रूर इसे शेयर और लाइक भी कर दें। जो लोग नए इस चैनल को देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में बगल वाला जो बेल आइकन है उससे भी प्रेस कर दें ताकि हमारे क्लास की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो इन्हीं उम्मीदों के साथ स्टूडेंट्स एक नए क्लास में फिर से मिलेंगे हम लोग, तब तक के लिए गुड बाय।